नमस्कार, कथा कहानी काव्य में आपका स्वागत है। आइए हमारे साथ इस साहित्यिक सफर पर। मेरा नाम है मनीषा और हमारी आज की कहानी है jhansi ki rani Lakshmibai, भाग उनतीस। पिछले भाग में आपने सुना बांदा के नवाब, तात्या और राव साहब आगे की योजना बना रहे थे। रात भर बैठे जब योजना बना रहे थे तब रानी अपने शिविर में थी। सुबह तक कुछ खास योजना नहीं बन पाई, लेकिन भंग पीकर सब हुक्का गुड़गुड़ा रहे थे जब रानी का आगमन हुआ। उन सबको देख रानी को क्षोभ हुआ, लेकिन फिर भी उसे दबाकर एक किले को हथियाने की योजना बनाने लगी। ग्वालियर के किले पर आकर बात ठहरी। अनुसंधान कर ग्वालियर के किले पर आक्रमण की योजना बनाई गई। रानी की लाल कुर्ती सेना के बस दो सौ सवार बाकी थे। रानी को सभी सरदारों के व्यसन और मूर्खता का पता था। तात्या ने ग्वालियर पहुंचकर देखा कि वहां की सेना का एक बड़ा अंग सरदारों सहित पेशवाई सेना के अनुकूल है। पेशवाई सेना कालपी के युद्ध के चार दिन बाद ग्वालियर राज्य में धंस गई। रानी के दो सौ सवार ग्वालियर के पैदल और सवारों की सेना पर भारी पड़े और पेशवाई सेना ने नगर में प्रवेश किया। राजा और दिनकर राव आगरा भाग गए। सेना ने रेजिडेंसी से माल लूटा। पेशवा ने खास इनाम बांटना, ब्राह्मणों को भोजन कराना, भंग बूटी और शक्कर बादाम रोजाना होने लगे। इस बार तात्या भी अपने स्वामी के साथ इस रस में डूब गया। तात्या ने ग्वालियर की नर्तकी की तारीफ की तो जूही को ग्लानि हुई। अब आगे। देशमुख रघुनाथ सिंह और गुल मोहम्मद पास पास बैठे। गुल मोहम्मद ने धीरे से कहा, भाई ये सब बड़ा अजीब है, हमारे यहाँ तो ऐसा कोई नहीं नाचता। देशमुख, ग्वालियर इन बातों के लिए मशहूर है, लेकिन अगर अंग्रेज इस वक्त आ जाए तो तो सबको भागना पड़ेगा। रघुनाथ सिंह, और बचेगा कोई नहीं। गुल मोहम्मद, बहुत देख लिया, हमारा तो पेट भर गया, हमारा रानी सो गया होगा, छावनी अकेला है, चल भी बाई। जूही ने सुन लिया, चलने के प्रस्ताव का समर्थन किया। पेशवा से माफी मांगी, इजाजत ली। तात्या ने जूही की ओर देखा। उसने एक करारी त्योरी ली और अभिमान के साथ सिर फेर लिया। ये सब वहां से अपनी छावनी चले आए। थोड़ी क्षण के लिए उत्सव बंद हो गया। बीच के इस विक्षेप के कारण रसियों को बहुत बुरा लगा।
किसी ने पूछा, ये लाल कुर्ती वाले कौन थे? पेशवा ने धीरे से कहा, कुछ बात नहीं, अपने ही लोग हैं। बुंदेलखंड के केंद्र झांसी के हैं, जरा गंवार हैं। तात्या को रानी की याद आ गई और वह कांप गया, परंतु उसने कहा कुछ नहीं। कह भी क्या सकता था। उत्सव रात भर होता रहा। सवेरे खूब भंग छनी, डटकर लड्डुओं का और श्रीखंड का भोजन हुआ और फिर दिन भर सोना और रात को नाच रंग। जब जरा फुर्सत मिली तो पूछताछ हो गई कि ब्राह्मण भोजन यथाविधि चल रहा है और सेना भी खूब आनंद मना रही है या नहीं। बस यही अबाध क्रम। लड्डू और श्रीखंड खाते खाते बहुत ब्राह्मण बीमार पड़ गए। उनमें से एक नारायण शास्त्री था। छोटी ने उसकी इतनी सेवा शुश्रूषा की कि वह शीघ्र अच्छा हो गया। गांठ में थोड़ा सा पैसा कर लेने की इच्छा से छोटी ने भी पेशवा के दरबार में नृत्य करने का निश्चय किया। नारायण ने मना किया, मैं अच्छी तरह चलने फिरने योग्य होते ही बहुत धन कमा लूंगा। तुम इन सरदारों के उत्सव में नाचने मत जाओ, ये लोग बड़े कुरुचिपूर्ण हैं। छोटी ने प्रश्न किया, मुझ पर आपको क्या भरोसा नहीं है? नारायण, भरोसा तो पूरा है छोटी, परंतु यह काम जघन्य है। छोटी, जब पलटनों में नाचती गाती थी तब वह काम श्रेष्ठ था। उसका मतलब ऊंचा था। पास में रुपया पैसा कुछ नहीं था। आप चलने फिरने लायक कुछ देर में ही हो पावेंगे। मैं आज के ही नाच में काफी पैसा ले आऊंगी। मन ऊंचा बना रहे तो कोई काम नीचा नहीं। शास्त्री को छोटी का हठ निभाना पड़ा। छोटी सुंदर वेश में पेशवा के उत्सव में पहुंच गई और उसका नाच गाना हुआ। गाना उसका बहुत साधारण श्रेणी का था। उसकी विशेषता केवल उसका सुरीला और मधुर कंठ थी। नृत्य भी उसका एक बंधे हुए प्रकार का था। लय जरूर बहुत द्रुत थी, सुंदर थी, इसीलिए उसको टोका नहीं गया। उसके सीधे सादे गाने और नाचने पर राव साहब मुग्ध हो गया। अच्छा पुरस्कार दिया। बोला, तुम क्या यहीं की रहने वाली हो? तुम्हारा नृत्य शास्त्रीय ढंग का न होने पर भी निराला है। तुम बराबर नाचने आया करो। छोटी ने उत्तर दिया, सरकार मैं झांसी की रहने वाली हूँ, लश्कर में कुछ समय से हूँ। तात्या छोटी को बड़ी देर से देख रहा था, पहचानने की चेष्टा कर रहा था। अब उसको भ्रम न रहा। तात्या ने राव साहब से कहा, यह जाति की मेहतरानी है श्रीमंत। मेहतरानी? सरकार। तो भी क्या हुआ, उसके पास विद्या है, नाचती क्या है, जादू डालती है।
यह नारायण शास्त्री के साथ झांसी से भागी थी। नारायण शास्त्री के साथ? ब्राह्मण को पतित करके? राव साहब का कला प्रेम समाप्त हो गया। क्रुद्ध स्वर में बोला, तूने यहां आने की कैसे हिम्मत की? जैसे पलटनों में जाने की, देश का कार्य करने की करती थी। पेशवा ने तात्या की ओर देखा। तात्या ने कहा, पलटनों में जागृति फैलाने का काम तो इसने ग्वालियर में बहुत किया है। तो क्या हुआ? अब जो कुछ कर रही है और जो कुछ इसने झांसी में किया वह दंडनीय है। छोटी ने अदम्य भाव से कहा, मुझको दंड और इनाम जो कुछ मिलना था पा चुकी। तो ग्वालियर में नहीं रह सकती, यहाँ मेरा राज्य है, तुरंत खाली कर। कहाँ जाऊं? चाहे जहां, अंग्रेजों के राज्य में। जाती हूं, परंतु अंग्रेजों के राज्य में नहीं जाऊंगी, क्योंकि वे लोग हमको क्षमा नहीं करेंगे। छोटी चली आई। नारायण को पुरस्कार के रुपए दिए और सब हाल सुनाया। पहले तो उसको बहुत क्षोभ आया। बोला, इन अपवित्र रुपयों को नहीं लूंगा। चलो छोटी, ऐसी जगह चलें जहां पेशवा का अत्याचार पीछा न कर सके। छोटी ने कहा, रुपए अपवित्र नहीं है, पसीना बहा कर लाई हूं। पेशवा का राज्य सारे संसार में नहीं है, परंतु जात पात का राज्य तो है। आप कहा करते हैं कि वैष्णव हो जाने पर जात पात का भूत भाग जाता है। मैं गलत नहीं कहता हूं। चलो, यही वेश हमारी रक्षा करेगा। वे दोनों चले गए और फिर पेशवा को उनका पता नहीं लगा। उधर रोज को पहली जून के दिन ही खबर मिल गई थी कि बलवाई ग्वालियर की ओर बढ़ते चले जा रहे हैं। कालपी की जीत के उपरांत वह छुट्टी लेकर बंबई जा रहा था। इस खबर के पाते ही उसने अपनी छुट्टी काट दी और जगह जगह से दलपतियों को ग्वालियर की ओर बढ़ने का आग्रह समाचार भेज दिया। चार जून को उसे समाचार मिला कि ग्वालियर का पतन हो गया और राजा तथा दिनकर राव आगरा भाग आए। सन्नाटे में आ गया। कालपी की इतनी बड़ी और बुरी पराजय के उपरांत भी ग्वालियर हस्तगत करने का विचार और साहस कौन कर सकता था? कौन इतना बड़ा मंसूबा गांठ सकता था? किसमें इतना बड़ा हौसला था? रोज ने सोचा, jhansi ki rani के सिवाय और कोई नहीं हो सकता। जब तक रानी को नहीं पकड़ा या मारा तब तक हिंदुस्तान में हमारे राज्य की खैरियत नहीं। दृढ़ता के साथ रोज अपने काम में जुट गया। इन उत्सवों का प्रतिरोध करने के लिए रानी ने पेशवा से भेंट करने का प्रयत्न किया, परंतु वहां नाच से छुट्टी मिली तो भंग और निद्रा, और भंग निद्रा से निस्तार पाया तो नाच रंग।
तात्या इस नाच रंग में डूब तो गया ही, उसको यह घमंड भी हो गया कि कोई भी अंग्रेज जनरल उसका मुकाबला नहीं कर सकता। निदान एक दिन तीसरे पहर रानी को ऐश्वर्य प्रमत्त पेशवा से थोड़ी देर की भेंट प्राप्ति हो गई। रानी उदास थी और क्षुब्ध। पेशवा सोकर उठा था। रात की खुमारी और सवेरे की भंग की छाया अब भी शेष थी। आंखें लाल थी और शरीर अंगड़ाइयां चाहता था। अभिवादन के बाद उसने रानी से कहा, बड़ी गर्मी पड़ रही है, न दिन चैन न रात। कभी कभी बदली हो जाती है, दस पांच दिन में वर्षा हो उठेगी। अभी तो नक्षत्र तप रहे हैं। परंतु इन्हीं दिनों में छत्रपति और पंत प्रधान सबसे अधिक पराक्रम दिखलाया करते थे। आपने भी तो इन्हीं दिनों वह कर दिखलाया जो ग्वालियर के महाराज और अंग्रेज कभी न भूलेंगे। और इन्हीं दिनों हमारे आपके ऊपर विपद के वे बादल उठ रहे हैं जो थोड़े दिनों में कष्टों की मूसलाधार बरसावेंगे। हमारी सेना डटकर लड़ेगी, तब तक पानी बरस पड़ेगा, नदी नाले ऐसे चढ़ेंगे कि दुश्मन हमारा कुछ भी न कर सकेंगे। ये ही नदी नाले हम लोगों को भी निरुपाय और असमर्थ कर डालेंगे। सेना में वैसे ही काफी अव्यवस्था है, तो फिर वह अकर्मण्य होकर निस्तेज ही हो जाएगी। अपने पास इतना बड़ा किला तो है भाई साहब, और यदि किला छिन गया तो तब निसंदेह हम लोग व्यर्थ हो जाएंगे। अंग्रेजों की पलटनें सब दिशाओं से अपने ऊपर टूटने के लिए आ रही हैं। थोड़ा सा ही समय रह गया है। अपनी सेना को छावनी बंद कीजिए, कायदा बरतिए। किले में बंद होकर लड़ने की बात मत सोचिए। अंग्रेजी फौज का आगे बढ़कर सामना कीजिए और सबसे प्रथम सिंधिया की सेना को अपने सरदारों में बांटकर कड़ा अनुशासन जारी कर दीजिए। हो जाएगा भाई साहब, सब हो जाएगा। इस समय भी कुछ आवश्यक काम ही हो रहा है। धर्म की नींव पर ही सब कुछ टिकता है। धर्म ही विजय का कारण होता है, इसीलिए धर्म कराया जा रहा है। ब्राह्मण भोजन से विजय का आशीर्वाद मिलेगा। दूर दूर के ब्राह्मण भोजन और दक्षिणा के लिए उमड़े चले आ रहे हैं। इनका आशीर्वाद क्या विफल जाएगा? मैं नहीं कहती कि ब्राह्मण भोजन मत करवाइए, परंतु सेना के सुप्रबंध और आगे बढ़कर अंग्रेजों से मोर्चे ले लेने के संगठन को उतना ही महत्व तो दीजिए। आप हैं, तात्या हैं, बांदा के नवाब साहब हैं। आप लोगों के रहते अंग्रेज हमारा क्या बिगाड़ सकते हैं? अंग्रेज अत्यंत चालाक और उद्योगशील हैं। जो समय आप नाच रंग को देते हैं, उस समय को वे लोग अपनी योजनाओं के सृजन में व्यस्त करते हैं। अपनी योजनाएं तो बनी बनाई रखी हैं, और क्या करना है। एक बात शेष थी, वह हो गई। जनता और फौज राजा के सिवाय और किसी का नायकत्व ग्रहण नहीं करती, सो मैंने पेशवाई स्वीकार कर ली है।
जब तक ऐसा ना करता तब तक जन सामान्य मुझको एक साधारण जन समझता और हम लोगों के नायकत्व को मानता ही नहीं। आप में बड़े परिवर्तन देख के मुझको अचंभा होता है। कौन से परिवर्तन? भंग, नाच रंग, दिन में दीर्घ निद्रा। भाई साहब, पेशवाई स्वीकार करने के बाद उत्सवों का, दरबारों का करना अनिवार्य हो गया। अन्यथा लोग कहते, ये कैसे राजाओं के राजा जो चुपचाप सिंहासन पर बैठकर चुपचाप महल में जा बैठे। यहाँ के सरदार नृत्यगान के लालची हैं। उनका मन भरना आवश्यक था, करना पड़ा। इन सरदारों की सहानुभूति के बिना काम नहीं चलता। कितने दिन और चलेगा यह सब? बस थोड़े दिन, बहुत थोड़े दिन। परंतु ब्राह्मण भोजन दान पुण्य निरंतर जारी रहेगा। धर्म के आशीर्वाद से जो स्वराज्य स्थापित होगा वह अक्षय होगा। छत्रपति भी कर्मकांड को बहुत मानते थे, सो आप भी जानती हैं, और धर्म के विषय में आपसे बात करने का मैं अधिकारी ही क्या हूँ। धर्म की गति को तो महात्मा लोग ही जानते हैं। मैं तो केवल यह कह सकती हूँ कि ब्राह्मण भोजन दान पुण्य इत्यादि के साथ सेना का तुरंत अच्छा प्रबंध करिए, उन्हें कुछ काम दीजिए और उत्सव इत्यादि तुरंत बंद कर दीजिए। रानी के समझाने पर भी राव साहब न माना। भंग और नाच रंग का वही क्रम जारी रहा। लड्डुओं और श्रीखंड के लिए इतनी शक्कर खर्च होने लगी कि सिपाहियों को भंग के लिए उसका मिलना दुर्लभ हो गया। श्रीखंड के लिए दही की इतनी मांग हो गई कि मट्ठा अप्राप्य हो गया। ब्राह्मण भोजन और दान पुण्य की आड़ में बेहिसाब भिखमंगी बढ़ गई। कोई प्रतिबंध या प्रबंध न था, इसीलिए अनेक सिपाही भी इस मुफ्तखोरी में सन गए। रानी lakshmibai ने देखा कि जब वे अपने किले में घिर आई थी तब स्वतंत्र थी और ग्वालियर में स्वच्छंद होते हुए भी उनकी दशा एक कैदी की सी है। रानी का स्वभाव था कि वे जहां जाती थी उसके चौगिर्द का बारीकी के साथ निरीक्षण करती थी। इस निरीक्षण से उनको युद्ध के लिए मोर्चे बनाने में बड़ी सुविधा होती थी। उनकी रणनीति में इस क्रिया का विशेष स्थान था। उन्होंने देखा कि ग्वालियर का किला और पश्चिम दक्षिण की पहाड़ियां ग्वालियर की बस्ती और लश्कर के नगर की अच्छी रक्षा कर सकती हैं। पूर्व की ओर पहाड़ियों का सिलसिला लश्कर से लगभग दो मील पड़ता था। यह भी रक्षा का साधन हो सकता था, परंतु उत्तर पूर्व में मुरार की ओर दिशा खुली पड़ी थी। उसको ढकने के लिए सोनरेखा नाम का केवल एक नाला था जो लश्कर को तीन ओर से घेर कर कतराता हुआ मुरार की ओर चला गया था, परंतु यह कोई बड़ा साधन न था, उल्टे कुछ अड़चन डाल सकता था। इसके सिवाय दक्षिणवर्ती पहाड़ियों का क्रम, जिसके अगले भाग पर दुर्गा का मंदिर था, शत्रुओं के लिए भी लाभदायक हो सकता था। और पूर्व की ओर की पहाड़ियां यदि शत्रु की तोपों के लिए मिल जाएं तो लश्कर का नगर और ग्वालियर तथा मुरार की बस्तियां पूरे संकट में आ जाएं।
उनकी इच्छा थी कि यदि पेशवा की सेना के दस्ते सब ओर से बढ़ती हुई आने वाली अंग्रेजी सेनाओं का आगे जाकर मुकाबला न करें तो कम से कम इन पहाड़ियों पर यथास्थान तोपखाने तो लगा लें, परंतु वहां भंग की तरंग और श्रीखंड की अखंडता में उनकी सुनता ही कौन था। इस निरीक्षण के सिलसिले में उनको एक बाबा गंगादास का पता चला। इनकी कुटी सोनरेखा नाले के उत्तर की ओर कुछ दूरी पर हटकर थी। किले के दक्षिणी छोर से पूर्व की दिशा में बाबा गंगादास की कुटी फूस और लकड़ी चांद छप्पर की थी। निरीक्षण करते करते रानी को प्यास लगी। बाबा ने पानी पिलाया। उस समय उनको मालूम हुआ कि jhansi ki rani Lakshmibai हैं। उन्होंने बाबा की आंखों में शांति का एक अद्भुत आकर्षण देखा। पेशवा के अनसुनी कर देने के दिन से उनका मन खिन्न सा रहने लगा था। निरीक्षण करती थी, लड़ाई के नक्शे बनाती थी, अपने सिपाहियों की कवायद परेड करती थी और समय पर पूजन ध्यान करती थी, परंतु मन का अनमनापन नहीं जाता था। संध्या होने में विलंब था। लू तेज चल रही थी। रानी मुंदर के साथ स्त्री वेश में बाबा गंगादास की कुटी पर पहुंची। घोड़े एक पेड़ से बांध दिए गए। बाबा के सामने पहुंचकर नमस्कार किया। बाबा ने आसन दिया, ठंडा पानी पिलाया। रानी ने कहा, मैं आपसे कुछ पूछने आई हूँ। मेरा मन अशांत है। आपके उत्तर से शांति मिलने की आशा है। बाबा बोले, मैं राम भजन के सिवाय और कुछ जानता ही नहीं हूँ। आप ब्राह्मण भोज में गए? नहीं गया। यहीं बहुत खाने को मिल जाता है, इसीलिए आपके पास आई। आप टाल नहीं सकेंगे, बतलाना होगा। आपने अकेले अपने मन को शांत कर लिया तो क्या हुआ? हम लोगों को भी शांति दीजिए। पूछो बेटी, यदि समझ में आ गया तो बतला दूंगा। यहाँ थोड़े दिनों में युद्ध होने वाला है। आपकी कुटी का स्थान रक्षित नहीं है। किसी सुरक्षित स्थान में चले जाइए। सुरक्षित है, बात पूछो। इस देश को स्वराज्य कैसे प्राप्त होगा? इस प्रश्न का उत्तर तो राजा लोग दे सकते हैं। नहीं दे सकते, तभी आपसे पूछने आई हूं। जैसे प्राप्त होता आया है वैसे ही होगा। कैसे बाबा जी? सेवा, तपस्या, बलिदान से। हम लोग कैसे स्वराज्य स्थापित कर पावेंगे? गड्ढे कैसे भरे जाते हैं? नींव कैसे पूरी की जाती है? एक पत्थर गिरता है, फिर दूसरा, फिर तीसरा और चौथा, इसी प्रकार, और तब उसके ऊपर भवन खड़ा होता है। नींव के पत्थर भवन को नहीं देख पाते, परंतु भवन खड़ा होता है उन्हीं के भरोसे जो नींव में गड़े हुए हैं।
वह गड्ढा या नींव एक पत्थर से नहीं भरी जाती और न एक दिन में। अनवरत प्रयत्न, निरंतर बलिदान आवश्यक है। हम लोगों के जीवन काल में स्वराज्य स्थापित हो जाएगा? यह मोह क्यों? तुमने आरंभ किए हुए कार्य को आगे बढ़ा दिया है। अन्य लोग आएंगे, वे इसको बढ़ाते जाएंगे। अभी कसर है। स्वराज्य स्थापना के आदर्शवादी अपने अपने छोटे छोटे राज्य बनाकर बैठ जाते हैं। जनता और उनके बीच का अंतर नहीं मिटता, घटता ही बहुत कम है। जनता त्रस्त बनी रहती है। जब जनता का पूरा सहयोग राज्य को प्राप्त हो जाए और राजा टीम टाम तथा विलासिता का दासत्व छोड़कर प्रजा का सेवक बन जाए, तब जानो स्वराज्य की नींव भर गई और भवन बनना आरंभ हो गया। शाश्वत धर्म का रूप बिगड़ गया है। इसके सुधार के बिना यह भवन खड़ा ना हो पाएगा। हम लोग प्रयत्न करते रहें। अवश्य। तुम तो भगवान कृष्ण और गीता की भक्त हो। आपने कैसे जाना? <laughs> सब कहते हैं। मैं पाठ करती हूँ, परंतु समझते तो आप महात्मा लोग ही हैं। गृहस्थ से बढ़कर और कोई साधु नहीं। मुझसे कुछ और नहीं हो सका, इसीलिए कुटी बना ली। सूर्यास्त होने को आया। रानी को संध्या ध्यान का स्मरण हुआ। कहा, बाबा जी फिर कभी दर्शन करूंगी। आपकी इतनी बात से चित्त को बहुत शांति मिली और नमस्कार करके चली गई। मार्ग में मुंदर ने कहा, सरकार भी इन्हीं बातों को बतलाया करती हैं, परंतु बाबा के समान होने में बहुत देर है। रानी बोली। राव साहब पेशवा का ऐश आराम और ब्राह्मण भोजन जारी रहा। जनरल रोज के उद्योग ने पहले की अपेक्षा और अधिक सबलता पकड़ी। रोज ने अपनी सेना के कई भाग करके अनुभवी अफसरों के सुपुर्द किया। ब्रिगेडियर स्मिथ को ग्वालियर के पूर्व की ओर पांच मील पर कोटे की सराय भेजा। एक अफसर को ग्वालियर और आगरे के मार्ग पर स्वयं एक प्रबल दल लेकर कालपी से ग्वालियर की ओर छह जून को बढ़ा। मार्ग में उसको ब्रिगेडियर स्टुअर्ट ससैन्य मिल गया। सोलह जून को जनरल रोज बहादुरपुर ग्राम पर आ गया, जहां जयाजी राव की हार हुई थी। जनरल रोज के साथ मध्य भारत और ग्वालियर के पॉलिटिकल एजेंट भी थे। इन्होंने इस बीच में एक चाल खेली। जयाजी राव और दिनकर राव को आगरे से बुलवा लिया। मुरार में पेशवा की सेना काफी थी, बाकी इधर उधर बिखरी हुई पड़ी थी।
इनमें से अधिकांश सैनिक सिंधिया की सेना के ही नौकर थे। यदि ये बारह तेरह दिन नष्ट न किए गए होते और यदि इन सैनिकों को विभक्त करके अपने विश्वसनीय दलपतियों की अधीनता में शुरू से ही उनका अनुशासनमय ससर्ग स्थापित कर दिया गया होता तो बात न बिगड़ती। जनरल रोज ने दो घंटे की कड़ी लड़ाई में पेशवा की मुरार वाली सेना को हरा दिया और मुरार को कब्जे में कर लिया। पेशवा की यह पराजित सेना भागकर ग्वालियर आई। अब राव साहब पेशवा का नशा फरार हुआ। रोज जयाजी राव द्वारा पेशवा के उन सैनिकों को जो उनकी ग्वालियर फौज के थे माफी का आश्वासन दिलवाया और यह लिखित घोषणा प्रकाशित करवाई कि अंग्रेज ग्वालियर के राजा को पुनः गद्दी दिलवाने के लिए ही लड़ने आए हैं। सरदारों और सैनिकों में फूट पड़ गई, उनके मन फिर गए। उत्सवों की रिश्वत बेकार गई। पेशवा, बांदा के नवाब किंकर्तव्य विमूढ़ हो गए। कुछ भी समझ नहीं आ रहा था कि क्या करें। तब jhansi ki rani की याद आई, परंतु उनके पास जाने की हिम्मत नहीं पड़ रही थी। कैसे मुंह दिखलाएं? तात्या को भेजा। तात्या कलेजा साध कर उनके सामने गया। उस समय उनके पास जूही और मुंदर थी। तात्या नमस्कार करने के उपरांत हाथ जोड़कर खड़ा हो गया। क्या बात है सरदार साहब? रानी ने व्यंग किया। ये तोपें कहाँ चल रही थी? तात्या ने विनीत भाव से कहा, अब क्षमा प्रार्थना तक का समय नहीं है बाई साहब। रानी बोली, क्या भंग छानने का भी समय नहीं? एक तान भी सुनने के लिए समय नहीं? तात्या उनके पैरों पर गिरने को हुआ। रक्षा करो देवी। रानी ने उसको बीच में ही पकड़ लिया। जूही बोली, सरकार क्षमा कर दीजिए। रानी मुस्कुराई। तात्या, तुमसे मुझको बड़ी बड़ी आशाएं थी। अब भी बहुत कुछ कर सकोगे, परंतु दृढ़ हो जाओ तो। तात्या बोला, जो जो आज्ञा होगी उसका तन मन से पालन करूंगा। आपको कभी उल्हाने का अवसर न दूंगा। रानी ने उठती हुई सांस को दबाकर कहा, मेरा कदाचित यह अंतिम युद्ध होगा। क्यों मुंदर, स्मरण है बाबा गंगादास ने क्या कहा था? जूही बोली, कदापि नहीं सरकार। रानी ने गंभीर स्वर में कहा, स्वराज्य के भवन की नींव एक दो पत्थरों से तो नहीं भरेगी। तात्या अधीर होकर कातरता के साथ मुंह ताकने लगा। रानी फिर मुस्कुराई। तात्या को आश्वासन दिया, घबराओ नहीं, पेशवा से कहो कि धैर्य से काम ले, जो योजना बतलाती हूं उसके अनुसार काम करें। कदाचित विजय प्राप्त हो जाए, न भी हो तो युद्ध सामग्री और सेना को दक्षिण की ओर ले चलने का प्रबंध रखना। तुम इस क्रिया के आचार्य हो।
रानी ने तात्या को थोड़े समय में भी अपनी योजना विस्तार पूर्वक समझा दी और फिर अपने पांचों सरदारों की बुद्धि में बिठला दी। ग्वालियर की पूर्वीय ओर की रक्षा का भार रानी ने स्वयं लिया। पूर्वीय पहाड़ियों पर जहां तक अंग्रेजों का अधिकार नहीं हो पाया था, तोपखाने, पीछे पैदल और रिसाले का यत्र तत्र क्रमिक मोर्चा रखा गया। सबसे आगे और बीच बीच में अपनी लाल कुर्ती के सवार, अगल बगल की पहाड़ियों पर तोपे दक्षिण दिशा तक। उत्तर का भार तात्या के जिम्मे किया गया। उसने रुहेली और अवधी सेना के भग्नावेश पर अपना दस्ता बनाया था। इस दस्ते को तोपों सहित तात्या ने जमाया। पश्चिम का भार राव साहब के ऊपर रखा गया। इसके साथ अधिकांश सिंधिया वाली फौज थी। शहर के भीतर बाहर की रक्षा का प्रबंध बांदा के नवाब के हाथ में दिया गया। किले की खास रक्षा के लिए ज्यादा चिंता में नहीं पड़ना पड़ा। तोपें, गोलंदाज और कुछ सिपाही काफी समझे गए, क्योंकि बिना किसी बड़े और विशेष कारण के किले में बंद होकर लड़ना मराठी युद्ध प्रणाली के विरुद्ध था। रानी ने अपने सारे सवारों की कवायद ली और उनको काम की सब बात समझा दी। सत्रह जून को सवेरे ब्रिगेडियर स्मिथ ने लड़ाई का बिगुल बजाया। लड़ाई आरंभ हो गई। ब्रिगेडियर स्मिथ का आक्रमण कोटा की सराय से शहर पर होना था, पूर्व दिशा से, जहां lakshmi bai का मोर्चा था। जैसे ही अंग्रेजी सेना रानी की तोपों की मार के भीतर आई, रानी ने गोलंदाजों को संकेत दिया। गोलाबारी होते ही अंग्रेजी सेना की दुर्गति हुई और वह पीछे हटी। रानी के लाल कुर्ती सवारों ने तुरंत छापा मारा। स्मिथ ने एक चतुर चाल खेली। उसने अपनी उस टुकड़ी को और अधिक पीछे खींचा और रानी के सवारों को आगे बढ़ने दिया। इन सवारों के ज्यादा आगे निकल जाने से उनका स्थान खाली हो गया। स्मिथ ने कई दिशाओं से रानी के मोर्चों पर आक्रमण किया। घमासान युद्ध हुआ, तलवार चली, लोहे ने लोहे से चिंगारियां छुटकाई। स्मिथ ने रानी के पार्श्व पर अपनी दो पलटनें और फेंकी जो अभी तक चुपचाप खड़ी थी। रानी के सवारों को पीछे हटना पड़ा। ब्रिगेडियर स्मिथ ने अपने सामने की बातों को फोड़कर रिसाले समेत पढ़ने का संकल्प किया। उद्देश्य था फूल बाग पर अधिकार करने का। अपने सवारों को पीछे हटता देखकर रानी घोड़े को तेज करके तुरंत उनके समीप पहुंची। गुल मोहम्मद दिखलाई दिया। उसके पास घोड़ा दौड़ाकर बढ़ते हुए अंग्रेजों की ओर तलवार की नोक करके बोली, खान, आज हाथ ढीला क्यों पड़ रहा? गुल मोहम्मद चिल्लाकर बोला, हुजूर, हमारा हाथ अब मुलाहिजा करे। पठान सरदार चिल्लाता हुआ, रेल पेल करता हुआ, लाल कुर्तियों को बढ़ावा देता हुआ आगे फेंका। रानी साथ में। गुल मोहम्मद ने प्रखर स्वर में रानी से प्रार्थना की, हुजूर, जूही सरदार का टोप खाना ठीक करें।
रानी लौट पड़ी। एक टौरिया के पीछे जूही तोपखाना की मार को जारी किए थी, परंतु लाल कुर्ती को पीछे हटा देखकर हड़बड़ा गई थी। गोरा रिसाला उसकी ओर बढ़ रहा था। जूही, तोप का मोहरा एक अंगुल नीचे कर, रानी ने आदेश दिया। जो आज्ञा, उसने उत्साहित होकर कहा और अपने साथियों की सहायता से तुरंत वैसा ही किया। मार, रानी ने दूसरा आदेश दिया। तोप ने धाएं किया। गोरे सवार बिछ गए, लौट पड़े। रानी दूसरे स्थल पर पहुंची। वे जहां पहुंचती वहीं अपने सिपाहियों पर तेज छिटक देती। यद्यपि उनके योद्धाओं की संख्या कम थी, परंतु वे उनके प्रति अटल विश्वास रखते थे। फिर बढ़े, उनकी रानी उनके साथ, दोनों हाथों एक समान कौशल और शक्ति के साथ तलवार चलाने वाली। अंग्रेज वीरता के साथ लड़े और बहुत मरे। रानी के उन थोड़े से लाल कुर्ती सवारों ने तो कमाल ही कर दिया। यथावत आज्ञा का पालन करते हुए उन लोगों ने अंग्रेजों के छक्के छुटा दिए। ब्रिगेडियर स्मिथ को रानी ने उस दिन की चालों में और शूरवीरी में मात दी। स्मिथ उनके व्यूह को न भेद सका। उसको lakshmi bai के मुकाबले में हार कर लौटना पड़ा। अंग्रेजों ने उस दिन का युद्ध बंद करके दम लिया। रानी ने उस दिन निरंतर परिश्रम किया था और उनके सरदारों ने भी। इस पर भी उन्होंने रात को काफी समय तक अथक परिश्रम किया, योजनाएं सुधारी, परिवर्तित की, सलाह सम्मति दी। उनके जिन योद्धाओं ने उस दिन के युद्ध में कोई विशेष कार्य किया था उनको शाबाशी दी और पुरस्कार दिए और गुल मोहम्मद को कुंवर की उपाधि प्रदान की। ग्वालियर की सेना पर जयाजी राव की उस घोषणा के कारण प्रभाव पड़ चुका था, परंतु उस दिन उस सेना ने कोई ऐसा स्पष्ट काम नहीं किया जिससे उस पर तात्या या पेशवा को अविश्वास होता, परंतु रानी को संदेह था। तात्या और राव साहब ने निवारण किया। अविश्वास करने से अब होता भी क्या था। लाचार होकर दूसरे दिन के युद्ध में वे ही साधन काम में लाने पड़े जो उनको उपलब्ध थे। हमारे साथ बने रहने के लिए धन्यवाद। आपको अभी तक ये कहानी कैसी लगी हमें नीचे कमेंट बॉक्स में बताएं। आपके कमेंट्स और लाइक हमें प्रोत्साहित करते हैं और इससे चैनल की भी मदद होती है। अपने दोस्तों और परिवार के साथ कहानियां शेयर कीजिए और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन दबाना न भूलें। इससे हमारे अपडेट्स आपको सबसे पहले मिलेंगे। जल्दी ही मिलते हैं कहानी के अगले भाग के साथ।